हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं जो कि लेटेस्ट कंपटीशन जॉब अपडेट लेकर आया हूँ। तो इस शुरू आज की मेन खबरों में क्या क्या होगा कि आपको पैंसठवीं बीपीएससी का मेंस का एडमिट कार्ड कब तक आएगा, Bihar Daroga की इतने कम समय में कैसे तैयारी करें, और भी झारखंड से संबंधित रहेगा कि आपको अधियाचना जेपीएससी का वापस ले रही है, प्रोन्नति कितने सालों में होगी, और भी वैकेंसियों से चर्चाएँ होगी। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश विधान परिषद सचिवालय लखनऊ। ये 17 सितंबर को विज्ञापन जारी किया गया है। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि 18 सितंबर को शुरू हो गई। परीक्षा हेतु रजिस्ट्रेशन 12 अक्टूबर जो कि अंतिम तिथि है, और ऑनलाइन आवेदन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 13 अक्टूबर 2020 है। ऑनलाइन आवेदन पत्र 16 अक्टूबर 2020 है। तो इसको जो कि उत्तर प्रदेश के लोग भर सकते हैं और उसके साथ साथ बाहरी लोग भी भर सकते हैं। जनरल की सीटों पर ये फाइट कर सकते हैं। तो इस विज्ञापन में समस्त पदों के लिए पृथक पृथक आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाना है तथा प्रत्येक पद के लिए पृथक परीक्षा शुल्क भी दिया जाना है। तो शैक्षणिक योग्यता भी है सब में। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसमें सीटों की संख्या क्या है। तो आप समीक्षा अधिकारी रिक्त पदों का विवरण आप देख रहे हैं। समीक्षा अधिकारी रिक्त की संख्या 19, अनारक्षित में 10 है, अन्य पिछड़ा वर्ग में 5, अनुसूचित जाति में 3, अनुसूचित जनजाति में 0, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में 1 है। और ये समीक्षा अधिकारी है 19, अपर निजी सचिव के टोटल 23, वृत्त लेखक के 9, समीक्षा अधिकारी लेखा के 1, शोध सहायक के 3, सुरक्षा सहायक पुरुष के 5, सुरक्षा सहायक महिला के 1, संपादक के 1, विशेष कार्य पदाधिकारी प्रकाशन के 1 और अनुसेवक के 10। तो सबकी अब योग्यता जानते हैं कि क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विशेष कार्य पर जो कार्यकारी पर उसके क्या है, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से साहित्य या किसी सामाजिक विषय में स्नातकोत्तर के जो कि उपाधि, उच्च गुणवत्ता का प्रकाशित कार्य या पुस्तकालय में किसी उत्तरदायी पद पर कम से कम 5 वर्ष तक कार्य करने का अनुभव धारित करना आवश्यक है। प्रतिबंध यह है कि ऐसे व्यक्ति को अधिमान दिया जाएगा जिसके पास पुस्तकालय विज्ञान या विधि में उपाधि हो, जिसे विधायी प्रक्रिया एवं संसदीय कार्य का अनुभव हो। संपादक के लिए क्या है, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से साहित्य अथवा किसी सामाजिक विषय में स्नातकोत्तर उपाधि धारित करना आवश्यक है। संपादन, अनुवाद, सारांश लेखन कार्य कम से कम 5 वर्ष का अनुभव होना चाहिए। वृत्त लेखक के लिए सिर्फ है जो कि इंटरमीडिएट पास उत्तर प्रदेश के होना जरूरी है। हिंदू आशु लिपि में 140 और अंग्रेजी आशु लिपि में 120। समीक्षा अधिकारी के लिए आप कहीं से भी भर सकते हैं, ग्रेजुएट पर ही है। भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता। अपर निजी सचिव के लिए जो कि आपको भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय के स्नातक उपाधि अथवा उत्तर प्रदेश द्वारा इसके समकक्ष मान्यता प्राप्त होना चाहिए। हिंदी आशु लेखन, हिंदी टंकण में न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए आशु लिपि, और टाइपिंग 25 शब्द प्रति मिनट, और नीलिट के अनुसार डी I C society का सर्टिफिकेट होना चाहिए।
और क्या है, अपर निजी सचिव समीक्षा अधिकारी लेखा के लिए क्या चाहिए? भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से अकाउंटेंसी सहित वाणिज्य में स्नातक उपाधि सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, सरकार द्वारा प्राप्त किसी संस्था से कंप्यूटर एप्लीकेशन ओ लेवल प्रमाण। शोध सहायक के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से साहित्य अथवा किसी सामाजिक विषय में स्नातकोत्तर उपाधि धारक हो एवं किसी शोध पुस्तकालय अथवा विधानमंडल पुस्तकालय में उत्तरदायी पर तीन वर्ष का शोध है। सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए क्या चाहिए? आपको माध्यमिक शिक्षा वहाँ से होना चाहिए उत्तर प्रदेश से। इसके लिए ऊंचाई एक दशमलव अड़सठ मीटर, वजन उनसठ किलोग्राम, सीना छियासी, फुलाकर इक्यानवे। और सुरक्षा सहायक महिला के लिए भी वही है सेम, महिलाओं के लिए हाइट कम है, ऊंचाई है जो कि मैदानी क्षेत्र के लिए एक दशमलव बावन और पर्वतीय क्षेत्र के लिए एक दशमलव सैंतालीस। अनुसेवक के लिए पाँचवीं क्लास उत्तीर्ण है जो कि होना चाहिए। वेतन मान आप देख सकते हैं सबका कितना रहेगा। विशेष कार्य पर लेवल बारह रहेगा, अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख। और संपादक के लिए लेवल दस रहेगा, पीड़िता लेखक के लिए भी दस रहेगा। समीक्षा अधिकारी के लिए लेवल है जो कि आपको लेवल एट रहेगा, सैंतालीस हज़ार छः सौ। अपर निजी सचिव के लिए लेवल एट, समीक्षा अधिकारी लेखा के लिए लेवल एट, शोध सहायक के लिए लेवल सिक्स, सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए तीन, सहायक सुरक्षा के लिए महिला के लिए पुरुष के लिए तीन तीन लोगों का लेवल, अनुसेवक के लिए एक है। तो आप इस फॉर्म को सरकारी, पूरी तरह सरकारी, इसको आप भर सकते हैं। आयु सीमा भी आप देख रहे हैं, न्यूनतम आयु सीमा है जो कि विशेष कार्यकारी के लिए तीस है, संपादक के लिए इक्कीस है, वृत्त लेखक के लिए बाईस है, समीक्षा अधिकारी के लिए इक्कीस है। तो आप देख सकते हैं अधिकतम आयु सीमा है जो कि उत्तर प्रदेश में चालीस, एक सात दो हज़ार बीस से आयु सीमा ये रहेगी। तो आपने देखा। और इसकी प्रक्रिया जो है आपको फीस के बारे में मैं बता देता हूँ थोड़ा कि कितना शुल्क है, जो कि शुल्क शायद ज़्यादा है इसमें, मैंने देखा है इसमें शुल्क है जो कि आपको सामान्य के लिए दस सौ पचास रुपये लगेगा, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दस सौ पचास, अनुसूचित जाति के लिए आठ सौ, अनुसूचित जनजाति के लिए आठ सौ, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दस सौ पचास। और दिव्यांग जल के लिए कोई शुल्क नहीं होगा और पचास रुपये प्रक्रिया शुल्क केवल लगेगा ऑनलाइन क्षमता का। तो ये आपको है, तो इसको आप देख सकते हैं। प्रक्रिया भी मैं कुछ हद तक बता देता हूँ कि क्या परीक्षा होगी, सबका अलग अलग है। समीक्षा अधिकारी लेखा के लिए क्या होगा, आपको डेढ़ सौ अंकों को प्रश्न होगा, एक सौ बीस मिनट का रहेगा और वस्तुनिष्ठ रहेगा, इसमें समान अध्ययन रहेगा आपको, भाग वन समान बही खाता लेखा एवं गणित ये रहेगा, लेखा के लिए परीक्षा होगी। उसके बाद और का भी देख लेते हैं। वृत्त लेखा के लिए अभी वही वही पैटर्न है आपको, सामान्य बुद्धि परीक्षण खाली तीसरे पार्ट में रहेगी और डेढ़ सौ क्वेश्चन एक सौ बीस मिनट में रहेंगे। फिर द्वितीय चरण में आपको आशुलिपि की परीक्षा होगी और अंग्रेजी टाइपिंग की जो कि परीक्षा होगी।
उसके बाद है ये आपको विशेष कार्यकारिणी के लिए भी डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे। तीस, दूसरे, तीसरे में क्या रहेगा, पदीय दायित्व से संबंधित ये भी वही पैटर्न है। शोध सहायक के लिए भी आपको प्रश्नों की संख्या सौ रहेगी और इसमें सौ अंक रहेंगे, डेढ़ घंटे का समय रहेगा। पदों के कार्यों के दायित्व इसमें तीसरा पार्ट में रहेगा। वरिष्ठ सहायक पुरुष के लिए भी डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे एक सौ बीस मिनट में। अपर निजी सचिव के लिए डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे एक सौ बीस में। समान बुद्धि मतलब रीजनिंग रहेंगे तीसरे पार्ट में, बाकी समान अध्ययन और समान समीक्षा अधिकारी की फिर मुख्य परीक्षा है आपको। तो पैटर्न है जो कि दो सौ प्रश्न रहेंगे, अवधि एक सौ अस्सी मिनट रहेगा। प्रश्न पत्र में समान अध्ययन रहेगा, दूसरे प्रश्न में समान हिंदी रहेगा। तो आप इसको देख सकते हैं, वेबसाइट पर है जो कि आप देख सकते हैं इसको, ये आप वेबसाइट देख सकते हैं U P V P S R E recruitment dot O R G पर जाएंगे, विज्ञापन जो न्यू दिखाई दे रहा है उस वहाँ पर जाएंगे और ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। तो ये रही। अब आते हैं दूसरी खबरों पर। राज्य के तेरह हजार प्राथमिक शिक्षकों को मिलेगी प्रोन्नति। तो झारखंड के लगभग तेरह हजार प्राथमिक शिक्षकों को प्रोन्नति मिलेगी। इसके लिए तीस अक्टूबर तक रोस्टर क्लियर करने को कहा गया है। इस संबंध में प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने सभी जिलों के उपायुक्तों डीएससी को पत्र लिखा है। सभी डीएससी को पंद्रह अक्टूबर तक प्रस्ताव देने को कहा गया है। उपायुक्त से आग्रह किया गया है कि डीएससी के प्रस्ताव को तीस अक्टूबर तक नियमानुसार अनुमोदित करते हुए रिपोर्ट प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को दें, जिसमें शिक्षकों के ग्रेड तीन, चार और सात में प्रोन्नति मिलने का रास्ता साफ होगा। प्रोन्नति से उच्च जो कि योग्यताधारी शिक्षक मध्य विद्यालय में प्रधानाध्यापक बन सकेंगे। उल्लेखनीय है कि राज्य के मध्य विद्यालयों में प्रधानाध्यापक इकतीस सौ बिरानवे पद सृजित हैं, जबकि सिर्फ एक सौ अड़तालीस विद्यालय में प्रधानाध्यापक है। अनुकंपा पर नियुक्त नियुक्त शिक्षक को नियुक्ति तिथि से प्रोन्नति मिलेगी इसमें। तो ये ये होगा। शिक्षकों को प्रोन्नति सत्ताईस साल से लंबित। तो राज्य के स्कूली शिक्षकों को सत्ताईस से वरीय वेतनमान की प्रोन्नति नहीं मिली सत्ताईस साल से। इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने सभी जिला को निर्देश दिया है। इसके बाद भी मात्र चार जिला में शिक्षकों को वरीय वेतनमान प्रोन्नति दी गई। करीब सत्तर हजार हाई स्कूलों में शिक्षकों को प्रोन्नति दी जानी। इनमें से लगभग पाँच हजार शिक्षक सेवानिवृत्त हो गए हैं। हाई स्कूल शिक्षक नियमावली 2015 के अनुसार शिक्षकों को जिला स्तर पर प्रोन्नति दी जानी। इसके बाद वे कई जिलों में इसकी प्रक्रिया शुरू नहीं की है। इस संबंध में कुछ जिलों ने निदेशालय से यह कहते मार्गदर्शन मांगा कि नियमावली 2015 प्रभावी है, तो ऐसे में इसे पूर्व नियुक्त शिक्षकों को जिला स्तर से प्रोन्नति दी जाएगी या फिर निदेशालय स्तर से। तो उम्मीद है कि आपको झारखंड में जो कि प्राथमिक शिक्षकों को जल्द प्रोन्नति मिलेगी। फिर क्या है, झारखंड से ही संबंधित है।
अब जेपीएससी से नियुक्ति प्रस्ताव लेगी वापस। तो राज्य सरकार ने जेपीएससी से बीआईटी सिंदरी में असिस्टेंट प्रोफेसर व पॉलिटेक्निक कॉलेज में व्याख्याता नियुक्ति अधियाचना प्रस्ताव वापस लेगी। इससे बीआईटी सिंदरी में सत्तर असिस्टेंट प्रोफेसर और पॉलिटेक्निक कॉलेज में अस्सी व्याख्याता नियुक्ति का मामला है जो कि फिर लटक जाने की आशंका है। वहीं आयोग ने इंटरव्यू लेने की तैयारी शुरू कर दी है। अब सरकार बीआईटी सिंदरी में असिस्टेंट प्रोफेसर व पॉलिटेक्निक कॉलेजों में व्याख्याता नियुक्ति के लिए जेपीएससी को नए सिरे से अधियाचना भेजेगी। इसमें बीआईटी सिंदरी व पॉलिटेक्निक कॉलेजों से अतिरिक्त पदों की संख्या मांगा कर जोड़ा जाएगा। साथ ही इन पदों का आरक्षण रोस्टर करने के लिए आयोग विलंब की आशंका, नए अधियाचना भेजने में विलंब हो सकता है। सरकार द्वारा इन पदों का रोस्टर क्लियर करना होगा। जानकारी के अनुसार आयोग द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर और व्याख्याता नियुक्ति के लिए जिन उम्मीदवारों को मांगा गया उन्हें नई अधियाचना के तहत फिर से आवेदन देने की आवश्यकता नहीं होगी। तो कहीं ना कहीं यह मामला है जो कि डिले हो गया है। नीट 2020 की आंसर की जारी हो गई है। तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने शनिवार को नीट 2020 की आंसर की जारी कर दी है। छात्रों को आंसर की देखने के लिए एनटीए की वेबसाइट पर जाकर अपना रोल नंबर और पासवर्ड डालकर लॉगिन करना होगा। छात्रों को रविवार का या फिर सोमवार को इसे चैलेंज का मौका मिलेगा। प्रति प्रश्न छात्र को एक हज़ार रुपये फीस देनी होगी। एनटीए ने तेरह सितंबर को नीट 2020 का आयोजन किया था। इसमें देश भर से नब्बे फीसदी छात्रों ने परीक्षा दी थी। एनटीए नीट 2020 का परिणाम अक्टूबर के पहले या दूसरे सप्ताह तक जारी करेगा। एनटीए नीट यूजी 2020 की मेरिट बनाकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को देगा। इसी के आधार पर देश के सभी मेडिकल कॉलेज और सभी एम्स में दाखिले होंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय नीट यूजी 2020 की मेरिट मिलने के बाद राज्यों को स्कोर लिस्ट जारी करने की काउंसलिंग करेगा। जल्द जारी हो सकती है शिक्षकों की भर्ती की लिस्ट। उत्तर प्रदेश के पर है जो कि उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के तहत इकतीस हज़ार छः सौ इकतीस अभ्यर्थियों की लिस्ट है जो कि जल्द जारी की जा सकती है। सोमवार या मंगलवार को यह लिस्ट जारी होने की उम्मीद है। इसके बाद काउंसलिंग कराई जाएगी और फिर सहायक अध्यापक के पदों को चिन्हित कर अभ्यर्थियों को स्कूल आवंटित किए जाएंगे। पीसीएस 2000 मुख्य परीक्षा पूरी अब अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा का है जो कि रिजल्ट का इंतज़ार है। तो ये आपने देख, क्योंकि पैंसठवीं BPSC Mains भी है बिहार में, तो इसको क्वेश्चन को आप देख सकते हैं किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। तो पीसीएस है जो कि कल परीक्षा खत्म हो गई और इसका रिजल्ट जो कि अभ्यर्थी मांग करें कि पीसीएस 2000 के अंतिम चयन परिणाम पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा से पहले जाए। हालांकि यह मुश्किल लग रहा है। आयोग के कैलेंडर के अनुसार पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 11 अक्टूबर को और मुख्य परीक्षा अगले साल 22 जनवरी को प्रस्तावित है। वहीं कोविड नाइन्टीन के कारण पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा का परिणाम आने में देर हो सकती है। वहीं अभ्यर्थियों का कहना है कि अंतिम चयन परिणाम आया था तो पीसीएस 2019 में उच्च चयनित पदों के अभ्यर्थी 2020 के मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं होंगे और इस परीक्षा के अभ्यर्थियों का अवसर बढ़ जाएगा। तो अब रिजल्ट का है जो कि इंतज़ार है जो कि इनकी जारी है।
लापरवाह पुलिस कर्मियों को नहीं मिलेगी प्रोन्नति। तो लापरवाही या दायित्व के प्रति उदासीनता बरतने वाले पुलिसकर्मियों से निलंबन, पदाधिकारी सीधे निलंबन की कार्रवाई होती है, लेकिन छोटी गलतियों या अन्य मामूली लापरवाही बरतने वाले बच जाते। अब ऐसा नहीं होगा। ऐसे पुलिसकर्मियों से लेकर पदाधिकारियों की चेतावनी देने के साथ उनकी सेवा पुस्तक पर भी दर्ज होगा। इसके निलंबन से तो बच जाते थे, लेकिन एक साल तक ड्यूटी के दौरान प्रोन्नति से अन्य वित्तीय लाभ से स्वतः वंचित हो जाएंगे। हाल ही में नालंदा में इस तरह की कार्रवाई हुई है। दरअसल चेकिंग के दौरान दो बार पुलिस निरीक्षक गायब मिले। मामले में घोर लापरवाही, अनुशासनहीनता व कर्तव्यहीनता मानते हुए संबंधित पुलिस निरीक्षक से स्पष्टीकरण मांगा गया था। जवाब में संतोषजनक नहीं मिला। संबंधित पुलिस अधिकारी ने स्पष्टीकरण असंतोषजनक पाते हुए चेतावनी देते हुए इसे उनकी सेवा पुस्तक में अंकित करने के लिए अनुशंसा किया। संबंधित पुलिस पदाधिकारी को सफाई देने का अवसर स्पष्टीकरण ध्यान में रखते चेतावनी दी गई है, जिसकी एक प्रति उनकी सेवा पुस्तक में दर्ज की। इसका असर लापरवाह पुलिस अधिकारियों की सेवा पर पड़ेगा। अब निलंबन पर काम नहीं चलेगा, बेसिक गलतियों पर भी अब सजा मिलेगी। इस तरह कार्रवाई शुरू हो चुकी है। उसके बाद आते हैं अगली खबर। लॉकडाउन की मार झेल रहे कोचिंग संस्थान। तो कोरोना वायरस से पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ है। ऐसे में शिक्षा क्षेत्र से जुड़े लोगों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा। शहर के सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट पिछले सात महीने से बंद पड़े हैं। इस संबंध में कोचिंग एसोसिएशन की ओर से बताया गया कि शहर में करीब पैंतीस सौ कोचिंग संस्थाएं हैं, जिनमें अब तक लगभग तीन अरब का रुपये का नुकसान। एसोसिएशन के फाउंडर मेंबर सुधीर कुमार ने कहा, फिलहाल कोचिंग इंस्टीट्यूट खोलने की संभावना नहीं दिख रही है। इससे न सिर्फ कोचिंग प्रबंधन को नुकसान, बल्कि इससे काम करने वाले शिक्षक, कर्मचारी, लॉज मालिक, स्टेशनरी दुकान, इनकम को भी कोरोना ब्रेक लग गया है। तो ये है जो कि क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कि पटना में खासकर जाके प्रतियोगिता परीक्षा तैयारी करते थे या अन्य जिलों में करते थे, कोरोना कारण ब्रेक लग गया, जिससे इनकी स्थिति, आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब हो गई है। जेई एडवांस परीक्षा जो कि आज है, डेढ़ घंटा पहले पहुँचे। तो जेई एडवांस परीक्षा जो कि आज आयोजित होगी, दो शिफ्टों में आयोजित होगी। पेपर वन परीक्षा सुबह नौ से बारह और पेपर टू परीक्षा अढ़ाई से साढ़े पाँच बजे तक होगी। पेपर वन और पेपर टू दोनों है जो कि अनिवार्य है। रिजल्ट है जो कि पाँच अक्टूबर को है जो कि जारी कर दिया जाएगा। आप जानते हैं कि Bihar Daroga मुख्य परीक्षा है जो कि ग्यारह अक्टूबर को है। हालांकि इसमें कोई संशय नहीं, आपकी परीक्षा होगी। सिर्फ एक ही थोड़ा बहुत अगर नेगेटिविटी नहीं सो पॉजिटिव सोचे तो कुछ नहीं होगा, लेकिन बाढ़ है जो कि मुद्दा बन, लेकिन अगर ये कंट्रोल रहती है तो फिर कोई परेशानी, क्योंकि एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। ग्यारह अक्टूबर को दरोगा मुख्य परीक्षा आयोजित हो रही है। परीक्षा में अब कुछ ही दिन रह गए हैं। छात्र तैयारी में जुटे एक्सपर्ट के अनुसार वर्तमान समय में कुछ नया पढ़ने की जरूरत छात्रों को नहीं है। बेहतर है कि जो पढ़े उसी को रिवाइज करें और प्रतिदिन कम से कम दो सेट प्रैक्टिस करें। दरोगा मुख्य परीक्षा में दो पेपर हैं, पहला पेपर समान हिंदी का और दूसरा पेपर समान अध्ययन का। हिंदी व्याकरण ध्यान से पढ़े। समान हिंदी में सौ प्रश्न जिनमें कम से कम तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। हिंदी व्याकरण की जो भी किताब हो उसे ध्यान से पढ़ लें। ल्यूसेंट प्रकाशन की समान हिंदी पुस्तक तो ज़्यादा अच्छा है। समान हिंदी में वर्ण, उसके उनके उच्चारण स्थान, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द के भेद, वाक्य भेद, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, कारक, अनेक शब्द, एक शब्द, श्रुति, समानार्थक शब्द, मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ, शब्दों का शुद्धिकरण, वाक्यों का शुद्धिकरण पढ़ लें। सामान्य अध्ययन के पेपर 200 अंकों के 100 प्रश्न होंगे। मुख्य रूप से आपको इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था और सामान्य विज्ञान पर फोकस करना। अस्सी प्रतिशत प्रश्न है जो कि इसी खंड से रहेंगे। और आपको अधिक गणित और रीजनिंग भी आती तो सोने पे सुहागा है। पिछले छः माह की समसामयिकी को एक नज़र देख लें। प्रतिदिन कम से कम दो सौ सेट जरूर प्रैक्टिस करें। आप जितना ज़्यादा सेट प्रैक्टिस परीक्षा में उतने अधिक प्रश्न सही कर पाएंगे। तो सही बात है, आपको बताया कि अभी लास्ट समय में आपको बहुत सारे बुक्स को रिवीजन है जो कि करें और नई चीज़ों को पढ़ने से बचें, क्योंकि नई चीज़ों से आप कन्फ्यूजन पैदा हो सकता है। तो क्योंकि अब ज़्यादा समय नहीं है, अगर दिन की बात किया जाए तो लगभग पंद्रह दिन के आसपास ही अभी बचा हुआ है। तो इसीलिए जो कि आप सेट प्रैक्टिस करें और थोड़ा बहुत जो आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करें। हिंदी को देखना ना भूलें। आपके पास जो भी व्याकरण की बुक्स है उसमें है जो कि आप समास हो गया, संधि, ये सब है जो कि देखना देखना ना भूलें। और ज़्यादा हो तो आप सेट जो है सौ क्वेश्चन का चाहे हिंदी का उसको बनाकर चेक कर लें कि क्या स्थिति ज़्यादा ख़राब तो नहीं है, तो इसे कि आप चेक कर सकते हैं। और जहाँ तक बात है पैंसठवीं BPSC Mains का जो जो घबराहट थी कि नहीं आएगी, आपका एडमिट कार्ड जल्द आएगी। तीन से चार दिनों में जाकर आपकी सूचना है जो कि जल्द ही जारी हो जाएगी। पहले रूटीन जारी होगा कि ये परीक्षा जो कि कब होगी, उसके बाद तुरंत ही है जो कि आपका एडमिट कार्ड जाए। तो इसमें संशय अब खत्म हो चुका है। आपकी परीक्षा जो कि तेरह अक्टूबर से जो कि पैंसठवीं BPSC Mains से जो कि होगी। और आप लोगों के लिए जो कि जीएस फर्स्ट पेपर और जीएस सेकंड पेपर का है जो कि आपको गैस क्वेश्चन डाला हूँ। आप उस क्वेश्चन को देख कर समझ सकते हैं कि ये परीक्षा कभी परीक्षा में जो कि किसी भी प्रश्न को आ सकता है, क्योंकि मैंने उसी पैटर्न पर डाला है जिस तरह से बीपीएससी पूछता है। वन लाइनर प्रश्न नहीं कि आपको मूल कर्तव्य क्या है इसके बारे में बताएं या उस तरह के नहीं, आपको क्वेश्चन समझने में थोड़ी सी परेशानी होगी। और इसी तरह के प्रश्न है जो कि BPSC Mains में पूछे जाते हैं। तो आप जीएस गैस के प्रश्न है जो कि आप मैंने डाला, कल ही डाला है, उसको आप देख सकते हैं। और करेंट अफेयर्स में क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं उसका तो आप देख सकते हैं। तो इसी के साथ धन्यवाद।